Hello दोस्तों, नमस्कार। आ, कैसे हैं आप सब? मुझे आशा है कि आप सब ठीक होंगे और काफ़ी सारे लोग एक्साइटेड हैं। तो मुझे नहीं पता कि मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ, लेकिन सच में मैं कोशिश करूँगा कि आपके डाउट्स क्लियर कर पाऊँ, क्योंकि कल से मैं देख रहा हूँ व्हाट्सएप पे, यूट्यूब पे, हर जगह यही चल रहा है कि कॉपियाँ चेक हो चुकी हैं, आज रिज़ल्ट आ जाएगा, शाम तक रिज़ल्ट आ जाएगा, कल रिज़ल्ट आ जाएगा। इतनी सारी फेक न्यूज़, अफवाह, सब कुछ वायरल हो रहा है, न्यूज़ेस आ रही हैं। एक तरफ हाई कोर्ट में भी केस है, एक तरफ अंक बढ़ने की भी उम्मीद है। कुछ लोग कह रहे हैं संशोधित आंसर की आएगी, कुछ लोग कह रहे हैं, मतलब बहुत सारे जवाब। उफ, तो बस जवाब दूंगा मैं कुछ ऐसे ही अफवाहों से पर्दा उठाने की कोशिश करूंगा। और आपके मन में जो डाउट है UP TET को लेकर के, लिखित परीक्षा को लेकर के, मैं उसे क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए, सबसे पहले तो UP TET RESULT की जो अनुमानित डेट है वो है तीन दिसंबर, ठीक है। इसके पहले रिज़ल्ट नहीं आएगा। अब जो नेक्स्ट सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है, क्या इसमें संशोधन हो करके आएगा या फिर कोर्ट से नंबर बढ़ेंगे। तो दोस्तों, कल का दिन यानी एक तारीख अगर संशोधन हो गया तो कल के पेपर में होगा, अदरवाइज़ सीधे रिज़ल्ट आएगा। इसके बाद चौदह तारीख को कोर्ट की डेट है, तो उसकी हियरिंग देखा जा सकता है वहाँ से क्या होता है। लेकिन आप लोग सिर्फ यही उम्मीद रखें कि फ़िलहाल अभी तक ना तो कोई परिवर्तन हुआ है और ना ही पीएनपी से ऐसी कोई सूचना है कि आगे वो परिवर्तन करेंगे। वो कर दें वो अलग बात है, वो कापियाँ जांचने से पहले प्रश्नों में मार्क्स बढ़ा दें वो अलग बात है। आपको तब मार्क्स मिल सकते हैं एक दो प्रश्नों के, अदरवाइज़ जो आंसर की आई है इसी पर कॉपियाँ चेक होंगी और इसी पर आपको नंबर मिलेंगे, ठीक है। अब जो अगला डाउट है वो है लिखित परीक्षा भर्ती को लेकर के। जी हाँ, सहायक अध्यापक लिखित। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता दूं, अभी UP TET में ही जो शेष है, अभी कुछ प्रश्न हैं जिनमें सुधार होने बाकी हैं, या तो कोर्ट से या पीएनपी से। फिर वही बात फंस जा रही, क्या पीएनपी इन प्रश्नों पे विचार करेगी, जैसे दा धातु, मानसिक उद्वेलन, ठीक है। इसके बाद है बोलियां हिंदी में, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, मध्य किशोरावस्था, ठीक है, मध्य किशोरावस्था और पिता में ये चिन्ह ना होना। तो इस तरह मतलब जो है छः प्रश्न हैं और इन पर जो है लोगों को लगता है कि होना चाहिए संशोधन। एक है व्याकरणिक मानक भाषा, सात क्वेश्चन, ठीक है। लेकिन पीएनपी ने अभी तक कोई मूड नहीं बनाया है कि वो इन प्रश्नों में संशोधन करेगी या नहीं करेगी, नंबर देगी या नहीं देगी, वाट एवर। तो अगर तीन को रिजल्ट, अगर कल का देख लीजिए एक दिसंबर को अगर ऐसी कोई न्यूज़ नहीं आती है तो तीन को सीधे रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद कोई संशोधन होने की आशा तो नहीं है। अगर कोर्ट से कुछ होता है, रिजल्ट पे रोक लगती है या रिजल्ट बदला जाता है तो वो कोर्ट की न्यूज़ आपको दे दी जाएगी। लेकिन फ़िलहाल आप लोग परेशान मत हों, लिखित परीक्षा की तैयारी करें, ठीक है, खुल कर करें एकदम। इसमें आप लोग भाषा का और करंट अफेयर्स जीके का विशेष ध्यान रखेंगे, गणित और विज्ञान का भी, ठीक है। अब लिखित परीक्षा के लिए कौन सी अफवाहें हैं? बाईस दिसंबर को होगी परीक्षा, इक्कीस जनवरी को होगी परीक्षा, अट्ठाईस जनवरी को होगी परीक्षा, ठीक है। यहाँ पर तीन डेट्स हैं, बाईस दिसंबर, इक्कीस जैन और अट्ठाईस जैन। लेकिन आज की क्या, ये कल तक सच था। आज का जो सच है, जो न्यूज़पेपर में है, वो ये है कि पी एन पी इलाहाबाद, आपने नाम सुना होगा और नहीं सुना है तो इसी ने UP TET की परीक्षा करवाई है और इतनी गड़बड़ मचाई है, ठीक है। इसे ही जिम्मेदारी सौंपी गई है लिखित परीक्षा की। अब जान लीजिए TET में आप इनका परफॉर्मेंस देख चुके हैं आप सभी लोग, लिखित परीक्षा भी इन्हीं के जिम्मेदारी में कर दिया गया है, ठीक है। अब ये इसे कब तक करवा पाएंगे? इन्होंने कहा है कि हमको छः मंथ लगेगा आवेदन लेने में, ठीक है, सिक्स मंथ्स लगेंगे। और इन्होंने इसमें तीन चार कोर्स जो है और अनिवार्य कर दिए हैं, जिनमें डीएड और मैंने बताया है कि कौन-कौन से कोर्स को इन्होंने कर दिया है कि आ सकते हैं। TET प्लस CTET, देखिए दोनों को बुला लिया गया है। अदर स्टेट वाले CTET पास करके या TET पास करके भी आ जाएंगे इसमें, जिन्होंने बीटीसी या प्राथमिक स्तर तक का प्रशिक्षण प्राप्त किया है वो इसके लिए एलिजिबल हैं। बीटीसी, विशिष्ट बीटीसी, डीएलएड, डीएड, बीएलएड और इस तरह बीटीसी 2014 बैच का भी कल तक रिजल्ट आ जाएगा शाम तक। तो ऐसे मतलब जो है लगभग कह रहे हैं, न्यूज़ में ही मैंने देखा था कहीं कि पाँच लाख तक आवेदन होंगे, लेकिन मुझे इतने छात्र दिखाई नहीं दे रहे कि TET या CTET क्वालिफाई करने के बाद इतने छात्र हो जाएंगे। ये गणना पर अभी मुझे बिल्कुल विश्वास नहीं, तो मैं आप सबको गुमराह नहीं कर सकता, कुछ कह नहीं सकता। मैं जो अपनी तरफ से न्यूज़ दूंगा वो ऑथेंटिक न्यूज़ दूंगा।
तो आशा करता हूँ आप सभी को समझ। अगर 21 से 28 के बीच में पेपर हो जाता है तो ये भर्ती क्लियर समझिए, ठीक है। नहीं तो अगर छः महीने लगे तो फिर इधर TET का मामला भी फंसेगा और जो अगली TET और अगली भर्ती है उसमें फिर काफ़ी देरी हो जाएगी, ठीक है। हाँ, एक चीज़ और, Likhit pariksha के सिलेबस में नोटिफिकेशन से पहले इसके सिलेबस में भी बदलाव की आशंका जताई जा रही है। जो विज्ञान का स्तर है और गणित का, ये ट्वेल्थ से घटा करके टेंथ किया जा सकता है। और एक चीज़ और है कि हिंदी अंग्रेजी के अलावा संस्कृत को भी लाया जा सकता है, लेकिन हिंदी अंग्रेजी कंपलसरी है। इसके चांसेस सिर्फ दस परसेंट है, नाइन्टी परसेंट ऐसा है कि ये नहीं आ सकती संस्कृत, दस परसेंट ऐसा है कि आ सकती है, ठीक है। तो बस यही बातें थी, आप लोग अपने हिसाब से तैयारी करें, अफवाहों पर ध्यान मत दें। Thank you so much. Like करें मेरे वीडियो को, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और आशा करता हूँ नोट्स आप सभी को मिल रहे होंगे, आप नोट्स से पढ़ रहे हैं, तैयारी आपकी अच्छी चल रही है। और मैंने इन दिनों बहुत सारे नोट्स जुटा लिए हैं जो मैं आपको धीरे-धीरे दूंगा। तो चलिए दोस्तों, जुड़े रहिए हमारे चैनल से और तैयारी करिए। Thank you so much.